स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे valve का Steam Deck के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ये है क्या, नाम बहुत ख़राब है, उसके अलावा बात करते हैं। तो बात ये समझिए कि एक हैंड हेल्ड गेमिंग Computer बना रहे हैं, यानी कि जैसे आपका, अ, पहले कंट्रोल, अ, मतलब आता था वीडियो गेम जो हाथ में खेलते थे, ये बस वही होगा, लेकिन पीसी गेम चलाएगा। मतलब ये अलग से प्लेटफॉर्म नहीं बना रहा है, जैसे कि आपका प्ले स्टेशन पोर्टेबल एक प्लेटफॉर्म हुआ, प्ले स्टेशन वीटा एक प्लेटफॉर्म हुआ, निंटेंडो स्विच एक प्लेटफॉर्म हुआ, उस प्लेटफॉर्म के लिए अलग से गेम बनते हैं, वैसा नहीं होगा। ये Computer को आपके हाथ के अंदर डाल दे रहा है ताकि Computer में जो भी चीज़ चलता है वो इसमें चल सके। और इसके लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हैं वो है steam O S three point O. Steam O S पे काफ़ी टाइम से ये लोग काम कर रहे हैं, कई दस साल के आसपास से। और, अ, स्टीम ओ एस का फाउंडेशन जो है वो आर्च लिनक्स है, यानी जो लोग आर्च लिनक्स को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं वो डायरेक्ट इसके अंदर घुस के कुछ भी कर सकते हैं। और इसमें जो प्रोसेसर है वो है जेन टू, अ, जनरेशन का, यानी समझिए, अ, अगर इसको आप परफॉर्मेंस समझना चाहते हैं तो ए एम डी का जो फोर थाउजेंड सीरीज था, जो सिर्फ लैपटॉप के लिए रिलीज़ किया गया था, उसके आसपास का परफॉर्मेंस है। आर डी एन ए टू, ये मतलब समझिए लेटेस्ट, अ, ग्राफिक्स, मतलब सी पी यू थोड़ा सा पुराना है लेकिन ग्राफिक्स कार्ड काफ़ी लेटेस्ट है। और ये ए एम डी का ए पी यू है, यानी कि एक ही डाई में दोनों है, ग्राफिक्स और प्रोसेसिंग दोनों है। इसका, अ, दो फायदा होता है, पहला बिजली बहुत कम लगता है, अ, और ये होता है मतलब काफ़ी छोटा होता है, बिजली बहुत कम लगता है, मतलब इसको पावर रिक्वायरमेंट बहुत कम होता है। और ये फिजिकली छोटा होता है, मतलब अगर आपको मदरबोर्ड का ही जगह एकदम छोटा सा है तो ऑब्वियसली आप एक डाई यहाँ रखो एक डाई यहाँ रखो, नहीं रख पाएगा, तो साइज़ भी छोटा था, फायदेमंद है। और ए पी यू है तो ये समझिए जो सिस्टम मेमोरी है, यानी कि आपका जो रैम है उसी को वीडियो रैम के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि शेयरिंग होती है। और ये कस्टम इक्विपमेंट है, यानी कि, अ, जैसे समझिए आप एक्सबॉक्स हो चाहे वो प्ले स्टेशन हो, तो ये लोग, अ, जैसे इस जनरेशन में सीधे सीधे ए एम डी का इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो ऐसा नहीं है कि कोई भी लैपटॉप मैन्युफैक्चर मांग ले या आप मांग लो या हम मांग लें, वो वाइट लेवल प्रोडक्ट है, यानी कि ए एम डी और सोनी के बीच में कोलैबोरेशन हुआ, वो लोग डेवलप किए और सेल किए, और वो बाहर नहीं बेचा जाएगा। फिर वैसे ही समझिए एक्सबॉक्स और ए एम डी में कोलैबोरेशन हुआ, वो लोग सेल किए, बाहर नहीं बेचा जाएगा। तो ये भी वैसा ही कर रहा है, यानी कि इसका एक मतलब आप समझ सकते हैं कि valve ने बहुत पैसा खर्च किया है, मतलब अपना समझ के पैसा डाला है, क्योंकि इस तरह का कस्टम ए पी यू बनवाने के लिए बहुत पैसा लगता है, मतलब मिनिमम ऑर्डर कुछ मिलियन पीस में होना चाहिए। फिर इसमें रैम, चूँकि ए पी यू एक ही रैम को खूब इस्तेमाल करते हैं तो रैम में ये लोग कटौती नहीं किया, रैम बम बम दिए हैं। बहुत लोग का तो लैप, अ, लैपटॉप और डेस्कटॉप पे इतना नहीं होता। Sixteen G B L D D R five है, यानी कि डी डी आर फोर अभी सबके पास आ रहा है, ये डी डी आर फाइव दे दिया, डी डी आर सिक्स तक भी जाता है, क्योंकि आप लोग देखते हो ग्राफिक्स कार्ड का मेमोरी ज़्यादा फास्ट होता है। तो अब इसको ऐसा चाहिए जो सी पी यू और जी पी यू से दोनों बात कर सकते हैं। फोर ठीक ठाक चलता तो फाइव पे चले गए, तो फाइव में इनको ये फ़ायदा हो रहा है कि, अ, मतलब काफ़ी फास्ट है। और सिक्सटीन जी बी यानी काफ़ी है, मतलब लिनक्स चलाने के बाद, प्रोटॉन का कंपैटिबिलिटी लेयर चलाने के बाद भी काफ़ी रैम बचा रहेगा। और ये क्वाड चैनल है, ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि आप खरीद सकते हैं, आप आराम से ऐसा रैम खरीद सकते हैं जिसमें सिंगल एक स्टिक है, वो स्टिक बस काम खत्म। तो उसका साइड इफेक्ट होता है कि अगर चैनल्स जो हैं वो अगर कॉम्प्रोमाइज़ हैं तो लेटेंसी बढ़ जाती है, डेटा वही रहता है लेकिन लेटेंसी बढ़ जाती है, क्योंकि समझ रहे सी पी यू मांगा, अब रैम बैठा रहेगा कि सी पी यू तो ले लो, ठीक है सी पी यू ले लिया, अब जी पी यू मांग रहा, हाँ ये लो फाइल।
और अगर लेन रहता है तो एक थोड़ा अलग अंदर रहेगा, हाँ भैया तुम सिर्फ जीपीयू को संभालो, हम सीपीयू को संभालते हैं, इसीलिए लेन बढ़ाना फ़ायदेमंद साबित होता है। तो क्वाड channel DDR5 में सिक्सटीन जी बी मतलब अच्छा खासा गेम को दिक्कत नहीं होने वाला। और ये जो R D N A two है, जो मतलब ग्राफिक्स यूनिट है, उसको भी काफ़ी रैम मिल जाएगा, आराम से पाँच से छः जी बी रैम मिल जाएगा, जिसको कोई दिक्कत नहीं होगा। डिस्प्ले ये लोग मतलब छोटा है तो ये लोग फुल एच डी नहीं दे रहे हैं। आप बोलेंगे इससे छोटा तो हम लोग का मोबाइल फ़ोन होता है, मोबाइल फ़ोन में फुल एच डी क्यों देते हैं? बात मोबाइल फ़ोन में आप पी सी गेमिंग नहीं करते, तो यहाँ पर ये रेजोल्यूशन कम रख रहे हैं और ये ज़रूरी है क्योंकि अगर ऐसा नहीं करें तो इतना ज़्यादा कंप्यूटेशन पावर चाहिए होगा कि ये जो प्रोसेसर ये लोग कस्टम बनवा रहे हैं, valve कस्टम प्रोसेसर, वो नहीं लोड ले पाएगा। तो इसलिए ग्राफिक्स को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किए, ट्वेल्व एटी बाई एट हंड्रेड और सिक्सटी हर्ट्ज तक जा सकता है। तो ये समझिए कि ऐसा सेटिंग है कि बिना ब्लैक बार्स के बहुत सारे गेम चला लेंगे और जो गेम नहीं भी चला जाएगा थोड़ा आसपास जाएगा, मतलब थोड़ा सा आपको लेटर बॉक्सिंग मिलेगा, लेकिन आपका काम हो जाएगा। और नेटिवली ड्रॉ होगा, one to one pixel draw होगा। और अगर आप इसे कनेक्ट करके बाहर कुछ चलाना चाहते हैं तो ये four K one twenty F P S तक का आउटपुट दे सकता है। वो उतने पे गेम चला पाएगा कि नहीं अलग बात है, और जनरली एक ही दो गेम चलेंगे जो मतलब जैसे वाले पुराने एमुलेटर के हैं या जिसको मतलब समझ बहुत लो एंड का game four K one twenty पे चले, फोर के वन ट्वेंटी पे गेम तो आप नहीं खेल पाएंगे, मतलब उतना परफॉर्मेंस इसमें नहीं है। लेकिन हाँ मतलब कोई साइट सीइंग गेम है जो मतलब काफ़ी ऑप्टिमाइज हो चुका है तो होगा कि हाँ बस फोर के में देखिए, और एट के तक भी ये जा सकता है। तो रेजोल्यूशन के मामले में अगर आप इसे वीडियो प्लेयर के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं कुछ भी चलाइए, जैसे कि मेरा यही T V four K one twenty F P S तक जाता है, ये इसको आराम से चला सकता है। और इसमें मेमोरी के लिए M dot two twenty two thirty slot इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बात सही है, एम डॉट टू हम लोग हर जगह इस्तेमाल करते हैं, हर कम मदरबोर्ड में आता है आजकल, लेकिन वो जनरली बड़ा होता है, इतना बड़ा होता है। और ये जो ट्वेंटी टू बाई थर्टी है वो इतना होता है। तो इनका मतलब valve कह रहे हैं कि कस्टमर इसे रिप्लेस नहीं कर सकता, लेकिन आ जाने के बाद देखिए, क्योंकि उसका दो कारण हो सकता है। पहला हो सकता है कि वो मतलब खुले मार्केट में नहीं मिलता, ट्वेंटी टू बाई थर्टी खुले मार्केट में नहीं मिलता है, मतलब इक्का दुक्का कंपनी का मिलेगा तो ज़्यादा आपके पास ऑप्शन नहीं रहेगा। दूसरा हो सकता है उसमें कोई सॉफ्टवेयर लॉक हो या की डिफरेंट टाइप से हो, ताकि वो ना आप चेंज कर पाएँ। और उनके बाद इनको पता है क्योंकि ये कम दाम के चक्कर में बहुत कम मेमोरी दे रहे हैं, पीसी के हिसाब से मेमोरी बहुत कम है, तो ये लोग एसडी कार्ड पे पूरा मेहनत कर रहे हैं और आपको बमम एसडी कार्ड सपोर्ट देते हैं कि आप आराम से एक टेराबाइट तक का एसडी कार्ड डालिए। तो यही है कंसोल। अब बात कर रहे हैं ये है, है क्या, तो घुमा फिरा के देखिए ये Pocket PC दे रही है, ये कंसोल, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये कंसोल जैसा नहीं है जैसे कि कंसोल होता है निंटेंडो का हो, चाहे सोनी का हो, चाहे वो एक्सबॉक्स का हो, वो सब एक अलग इकोसिस्टम है, उसके लिए अलग ऑपरेटिंग है, उसके लिए गेम बनाना पड़ता है। ये वैसा कर ही नहीं रहा, ये आपको Computer दे रहा है जो आप हाथ में ले जा सको। तो इसका यही समझिए कि आप ऐसा सोचिए Computer है जिसमें इन बिल्ट कंट्रोलर दिया हुआ है, और इसका परफॉर्मेंस अगर आप समझना चाहते हैं कि कितना हॉर्स पावर है, तो समझिए ऑलमोस्ट छू रहा है ये पी एस फोर के लेवल का, मतलब टेराफ्लॉप्स पे बात करें, डायरेक्ट नहीं होता क्योंकि ये प्ले स्टेशन के पास बेनिफिट है कि क्योंकि वो इकोसिस्टम है तो उसके लिए गेम को अच्छा से लिखा जाता है, ऑप्टिमाइज किया जाता है, ऑब्वियसली उसका ज़्यादा बेटर यील्ड आएगा। लेकिन इसके पास फ़ायदा कि परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट उतना है, लेकिन ये नया जनरेशन का पी एस फोर कब आया था, तो नया जनरेशन का प्रोसेसर होने के बाद भले थोड़ा सा हॉर्स पावर कम है, लेकिन समझ रहे ऑप्टिमाइजेशन ज़्यादा बेटर होने से ये शायद उस लेवल का आपको आउटपुट दे दे। तो वही समझिए पी एस फोर के लेवल के ही आसपास आप समझिए विजुअल फिडेलिटी आपको मिलने वाली है।
और software is open to everyone, यानी कि जो ये लोग स्टीम ओएस बना रहे हैं ये आप अपने Computer में इंस्टॉल कर सकते हैं, आप किसी दूसरे Computer में इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए डेल कल को कोई हार्डवेयर बनाता है, डेल उसमें डाल सकता है, जीपीडी को, मतलब कोई भी कुछ भी कर सकता है। और प्लस हार्डवेयर लॉक नहीं है, यानी कि हार्डवेयर में कोई बूट लॉकर नहीं लगाया गया कि अरे मेरे को मान लीजिए स्टीम से आपका मन नहीं भर रहा है, आप यार मेरे को इसमें विंडोज़ मिल जाना, मेरे को विंडोज़ में काम करना है, ठीक है आप कर सकते हैं, ये आपसे लड़ाई नहीं करेगा, आप आराम से इसको फॉर्मेट करके विंडोज़ डाल दीजिए, चलो मारिए। विंडोज़ इलेवन शायद ही चले, लेकिन विंडोज़ टेन तक आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो यही समझिए कि आपको जो इंस्टॉल करना है, ये तो एकदम मतलब मुंह खोल के बोल रहे कि आप चाहे इसमें अनरियल इंजन का यानी एपिक गेम स्टोर डालना चाहें डालिए, कोई टेंशन नहीं, कोई रोक टोक नहीं है। ये एक Computer है, इसीलिए बात समझना बहुत ज़रूरी है। और ये समझिए कि अगर आप चाहते हैं कि मेरे को Computer चाहिए, जैसे मान लीजिए स्टूडेंट बहुत लोग कॉलेज में जाते हैं जिस पढ़ाई में आपको Computer की ज़रूरत नहीं है, मतलब कहने को सब लोग माँ बाप से मांग लेते हैं का लैपटॉप तो चाहिए, ज़रूरत तो है नहीं, लेकिन मुंह खोल के मांग लेते भैया फ्रेंड्स देखेंगे तो दिखेंगे किसमें, तो फ्रेंड्स हो चाहे how how I met your mother हो, तो ये सब देखने के बाद पता नहीं कॉलेज में शाम को करते क्या है। तो वो सब केसेस में जिनको चाहिए सिर्फ लो लेवल लैपटॉप, वो ये खरीद सकते हैं आराम से। इसमें आप मॉनिटर लगाइए, कीबोर्ड माउस लगाइए, चिल मारिए। और ये लोग यूएसबी पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, एप्पल जैसा नहीं कि कहने को यूएसबी सी देता है लेकिन उस यूएसबी सी डॉक लगाइए, आधा से ज़्यादा डॉक नहीं काम करता जब तक वो एप्पल ब्रांडेड ना हो या तो एप्पल से सर्टिफाइड ना हो, क्योंकि वो लोग मतलब तिगड़म लगा देते हैं ड्राइवर में ताकि वो ब्रेक कर दे, मतलब कहने को काम करना चाहिए नहीं करेगा। ये मतलब पूरा यूएसबी सी दे रहे हैं, आप आराम से जो भी आपका डेल में काम करे, एचपी में काम करे, लेनोवो में काम करे, इसमें भी काम करेगा, कोई तिगड़म नहीं, कोई हुआ नहीं। तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कीबोर्ड माउस लगाइए, ईथरनेट जैक लगाइए, मॉनिटर लगाइए, मॉनिटर में तो ये सपोर्ट कर सकता है अप टू एट के, तो कोई टेंशन नहीं है। और चूंकि ये लिनक्स है, फुल फ्लेज्ड लिनक्स है, वो भी अच्छा खासा हॉर्स पावर के साथ काफ़ी काम हो सकता है। और यही समझिए कि ये हाइब्रिड कंसोल के तौर पे भी काम हो सकता है, यानी मान लीजिए आप ब्लूटूथ कंट्रोलर इस्तेमाल करना चाहते हैं, इसको लगाइए, टीवी से कनेक्ट कीजिए, ऐसे खेलिए। जो आ, मतलब समझिए निंटेंडो स्विच इसको पॉपुलराइज कर दिया है कि मतलब आप एक डॉक रखिए, डॉक के ऊपर अपना कंसोल लगा दीजिए और आराम से खेलिए बैठ के। तो ये बहुत चीज़ कर पाएगा ये Pocket PC के फॉर्मेट होने से। अब बात करते हैं यहाँ पे एक सिचुएशन होता है जब भी कोई इस तरह के कंसोल है जैसा हार्डवेयर के बारे में बात करता है, जिसको कहते हैं chicken and egg. Chicken and egg का सिचुएशन ये हो जाता है कि आपका कंसोल खूब बिकना चाहिए, तो बोलेंगे ऐसा क्यों, तभी डेवलपर उसके लिए गेम बनाएंगे कि डेवलपर को गेम से प्रॉफिट होता है, गेम कितने पीस बेचते हैं उससे फ़र्क पड़ता है, उनको फ़र्क नहीं पड़ता उनका गेम अच्छा है कि नहीं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता उसको रेटिंग कैसे मिल रहा है, कितने पीस बिक रहे हैं उससे उनकी रोजी रोटी आती है। तो उनको कितने पीस बिक रहे हैं वो तो लिमिट हो जाए ना, अगर आपके कंसोल के लिए बना रहे हैं तो वो तो लिमिट हो जाएगा भैया हम बेचें कैसे। अगर आपका कंसोल जैसे मान लीजिए दस लाख बिका है, बस किसी दूसरे का कंसोल जो दस करोड़ बिका है, तो दस करोड़ में आपको बनाना फायदेमंद है कि ज़्यादा कस्टमर्स हैं, तो वो पहला हो जाता है। फिर हो जाता है कि कस्टमर कभी भी कंसोल नहीं खरीदता, कोई प्ले स्टेशन नहीं खरीदता है, लोग खरीदते हैं हमको गॉड ऑफ वॉर खरीदना है, हमको होराइजन जीरो डॉन खरीदना है, मतलब समझ रहे, गेम्स खरीदे जाते हैं। तो गेम्स इसीलिए आप लोग देखिए फर्स्ट पार्टी एक्सक्लूसिव्स के पीछे इतना मार करते हैं कंपनी सब, क्योंकि कोई एक्सबॉक्स नहीं खरीदा, लोग खरीद रहे हैं, ये समझिए हेलो खरीद रहे हैं, फोर्जा खरीद रहे हैं, समझ रहे हैं, मतलब जो फर्स्ट पार्टी टाइटल्स हैं उसी के लिए लोग खरीदते हैं। तो आपको समझिए आपका खूब कंसोल बेचना है तभी डेवलपर बनाएगा, डेवलपर जब बनाएगा तभी जाके आपका गेम आएगा। तो बोलेंगे अरे पहली बार लॉन्च में क्या होगा, यही इसी कारण से बहुत सारे कंसोल फ्लॉप हो जाते हैं। पहले मतलब आप देख लीजिए प्ले स्टेशन वीटा जब बनाया गया था, अच्छा हार्डवेयर था, काफ़ी परफॉर्मेंस था, लेकिन सोनी इसको तुरंत फ्लड नहीं किया गेम से, तो गेम का कमी देख के लोग नहीं खरीदे, लोग का मतलब कम सेल्स देख के डेवलपर इसमें हाथ नहीं मारे, ये मर गया, सीधे सीधे मर गया, खत्म हो गया, दी एंड। तो वही समझना बहुत ज़रूरी है, चिकन एंड Egg सिचुएशन होता है कि अगर आप कुछ हार्डवेयर बना रहे हैं तो उसको सपोर्ट कैसे कीजिएगा। तो यहाँ पे स्टीम के पास तो कोई टेंशन नहीं है। स्टीम के पास भैया मेरा स्टीम का लाइब्रेरी जो है वो उसका सारा चीज़ पे हम लोग खुद से टेस्टिंग कर रहे हैं, वो चलेगा। और स्टीम का लाइब्रेरी इतना बड़ा है कि एक्सबॉक्स, प्ले स्टेशन, निंटेंडो ये सबको एक साइड रख दीजिए, स्टीम बोलेगा भाई हम हम काफ़ी हैं, हम काफ़ी हैं। और जो भी बचा खुचा मान लीजिए इसमें नहीं आ रहा है, आजकल एक्सक्लूसिव एक दो एक्सक्लूसिव उसमें भी आने लगे हैं आपका Epic Game Store, Epic Game Store भी ये सपोर्ट करता है, तो आपको कोई टेंशन नहीं। इसीलिए ये डेडिकेटेड पीसी बनाना वो चिकन एंड Egg सिचुएशन को बाईपास कर देता है कि हमारे पास तो ऑलरेडी है। और इसे ये समझिए कि विंडोज़ का गेम चलेगा कैसे, तो वो चलेगा प्रोटॉन लेयर से। और प्रोटॉन लेयर को ये लोग कई साल से बैकग्राउंड में काम कर रहे थे। लिनक्स का गेम बहुत सपोर्ट होने लगा, बहुत सारे गेम आ गए जो डायरेक्ट लिनक्स पे चलते हैं, यानी कि आपको उस पर कोई कंपैटिबिलिटी लेयर नहीं है, लिनक्स गेम काम खत्म। और जो विंडोज़ गेम है कि नहीं नहीं मेरे को विंडोज़ इकोसिस्टम चाहिए, उनके लिए इन्होंने प्रोटॉन को डेवलप किया। और प्रोटॉन का डेवलपमेंट अभी नहीं हो रहा है, ये कई साल से बैकग्राउंड में पीछे पीछे चलते जा रहा था। तो इसीलिए स्टीम के पास थोड़ा सा है कैपेबिलिटी कि नहीं, वो कह रहा है चलेगा तो चांसेस है कि चलेगा। और एटलीस्ट मैं गारंटी देता हूँ टॉप हंड्रेड गेम जो रहा उसको तो सबको चला चला के चेक किए होंगे। तो अभी एक समस्या ज़रूर आ रहा है सामने कि बहुत सारे एंटी चीट सॉफ्टवेयर है जो जैसे मान लीजिए आपके बहुत सारे गेम्स एम्प्लॉय करते हैं ताकि कोई हैक ना कर सके, ये नहीं करे, वो अलग कंपनी बनती है। जैसे आपका गेम डेवलपर है वो गेम बनाता है, लेकिन उसमें जो एंटी चीट सिस्टम हो, जो डीआरएम हो यानी डिजिटल राइट्स मैनेजमेंट इक्विपमेंट, ये थर्ड पार्टी कंपनी डेवलप करती है। तो कई बार ये सब सॉफ्टवेयर यानी कि एंटी चीट सॉफ्टवेयर और डिजिटल राइट्स मैनेजमेंट लटका देता है। तो ये सब कंपैट प्रोटॉन में चलाना बहुत दिक्कत हो रहा है। और valve ओपनली इस बात को एक्नॉलेज कर रहा है कि ये एक समस्या है, और valve खुद कह रहा है कि हम लोग डायरेक्टली उनसे बात में, यानी जो जो कंपनी एंटी चीट पे काम करती है और डीआरएम पे करती है, डायरेक्ट हम उन लोगों के साथ जा रहे हैं, बात कर रहे हैं, ये हमारा हार्डवेयर है, ये इसका इकोसिस्टम है, क्या इसको आप मतलब थोड़ा मैनेज कर सकते हैं। क्योंकि अगर एक दो भी एंटी चीट की बड़ी कंपनी हो गया, मतलब समझिए हर एक एंटी चीट कंपनी का ये पच्चीस छब्बीस गेम को संभाल रखा हुआ है, तो एक तो को ठीक करेंगे धड़धड़ा के पच्चीस छब्बीस गेम अब चलने लग जाएगा। तो है यहाँ थोड़ा सा ये समस्या है कि आ, कुछ गेम में आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन बहुत सारे गेम में बिना कोई दिक्कत के काम हो जाने वाला है। और इस स्टीम की लाइब्रेरी इतनी बड़ी है कि अगर दस पंद्रह गेम नहीं भी चलता है तो भी इनके पास कई सौ गेम बचे हुए हैं जो चलेगा। इसीलिए ये चिकन एंड Egg सिचुएशन से बाईपास हो गए। अब बात करते हैं, ये है एक जेन वन प्रोडक्ट, और जेन वन प्रोजेक्टर के बारे में हमेशा आपके पास होना चाहिए कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक, यानी कि मुझे इसमें काफ़ी पोटेंशियल दिख रहा है, काफ़ी उम्मीद दिख रहा है, लेकिन मैं कॉशियस हूँ। कारण क्या है कि बहुत सारा चीज़ हो सकता है, जैसे कि काफ़ी लोग खरीदेंगे, ऑब्वियसली जितने यूट्यूबर्स हैं वो तो खरीदेंगे, आ, मतलब काफ़ी लोग जो फ़ैन हैं वो खरीदेंगे, काफ़ी लोग खरीदेंगे, उसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन क्या वो नंबर मिलियंस में होगा कि समझ रहे इनिशियल हाइप होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेल्स कम हो सकता है। तो सेल्स कम होने से साइड इफेक्ट ये होगा कि मतलब हार्डवेयर आ गया, हार्डवेयर खुला है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टीम उसका सपोर्ट करना बंद कर देगा।
सपोर्ट करना ऐसा समझ लिए कि उसके लिए सॉफ्टवेयर अपडेट बनाना, नए पैचेस बनाना, मतलब घूम फिर के वो विंडोज़ में जाएगा। और चूंकि उसका ड्राइवर <laughs> मतलब पहली बात तो विंडोज़ शायद चल भी जाए, लेकिन उसके बाद ड्राइवर इंस्टॉल करने में आपको दिक्कत होगा क्योंकि वो एक कस्टम एपीयू है और वो एपीयू खुला तो मार्केट में मिलता नहीं जो एएमडी उसके लिए ड्राइवर्स बनाएगा, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा अगर सेल्स बहुत कम हो जाता है। और फिर ये एक पोर्टेबल हार्डवेयर, तो पोर्टेबल हार्डवेयर में जनरली दो चीज़ सबसे ज़्यादा दिमाग खाता है। पहला है थर्मल्स, आपका प्रोसेसर बहुत पावरफुल है लेकिन वो बहुत पावरफुल है, बहुत ज़्यादा गर्मी देता है और बहुत ज़्यादा गर्मी आपका छोटा सा यूनिट नहीं डिसिपेट कर पाएगा, तो वो लटक सकता है। अब वो हमेशा आने के बाद ही पता चलता है, पहले कभी नहीं पता चलता। फिर बैटरी इशू, बैटरी इशू में काफ़ी लोग कह रहे हैं कि मतलब ये बहुत ज़्यादा बड़ा रेंज दे दिया कि दो घंटा से आठ घंटा। अरे भैया ये तो कुछ भी कुछ भी आप बोलते रहो, दो घंटा से आठ घंटा। बात है कि इनका फुल पावर पे इनका ये होगा कि मैक्सिमम पावर ड्रेन पे ये दो घंटा टिकता है। और जो ऑप्टिमाइज सिस्टम है या मतलब इनके पास एक स्विच है एफ पी एस लिमिटर जो थर्टी एफ पी एस पे कर देगा। थर्टी एफ पी एस पे आपका बहुत सारा गेम आराम से चार से छः घंटा चलना चाहिए। आठ घंटा जो सिर्फ ब्राउजिंग कर रहे हैं या लो लो लेवल कर रहे हैं वो कर सकता है। अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि जब तक ये यू एस बी सी से चार्ज हो सकता है और मैं नॉर्मल पावर बैंक से लगा के इसको कंटिन्यूसली प्ले कर सकता हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है। तो लेकिन क्या पता बहुत पब्लिक हो गए, नहीं यार मेरे को अच्छा लगा कंसोल, सब चीज़ सही था, लेकिन हमेशा मैं पावर बैंक से लगा के तार लगाया रहता था, अच्छा नहीं लगा, हो सकता है। तो ये सब चीज़ है जो आने के बाद पता चलेगा। और फिर सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन, जैसे ये पोर्टल में बात कर रहे हैं कि हम बात करेंगे, हम डील करेंगे, क्या पता वो लोग कंपनी सीधे इग्नोर कर दे कि नहीं बहुत मेहनत लगेगा, हम लोग नहीं करेंगे, अब जाइए, अब तेल लेने जाइए, हम नहीं करेंगे, तो वो भी हो सकता है। तो सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन भी एक सीरियस बात है। और फिर जो इनका सबसे लोएस्ट बजट है, जो काफ़ी कम दाम पे उतारने की कोशिश कर रहे हैं, यानी फोर हंड्रेड डॉलर्स, यानी कि अराउंड समझिए तीस हज़ार रुपये के आसपास कर रहे हैं, उसमें सिक्सटी फोर जी बी दे रहे हैं, वो आज के लिए बहुत कम है भाई। मतलब ऑप्टिमाइज गेम भी आप मतलब समझिए वॉरजोन कितने जी बी खा जाता है, तो आपका सिक्सटी फोर जी बी बहुत कम है। और प्लस सिक्सटी फोर जी बी जो दे रहे हैं वो ई एम एम सी है, यानी कि बहुत लो ग्रेड फ्लैश मेमोरी है और उसका अभी दिक्कत नहीं होने वाला। लेकिन बात है कि अभी आप ये कंसोल खरीद रहे हैं, हैंडहेल्ड खरीद रहे हैं, ये ऑब्वियसली एक दो साल के अंदर आप नहीं फेंकने वाले हो। ये सब जो भी लेता है वो कुछ साल तक यूज़ होता है, तीन चार साल तक यूज़ किया जाएगा। अभी सबसे बड़ा गेम डेवलपमेंट जो होने वाला है वो है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस, यानी कि आपका एस एस डी से डायरेक्ट जी पी यू डेटा निकाल लेगा। तो वो उसका लिमिट जो है वो होता है कि आपका इंटरफेस कितना चौड़ा है। सेटा में वो उतना खास नहीं काम कर पाएगा, सेटा स्लो होता है, सिक्स हंड्रेड एमबीपीएस तक जाता है, इसीलिए लोग N V M E protocol पे जाते हैं ताकि वो थ्री जी बी पी एस तक जा सके। आपके पास वो हार्डवेयर है, आप सपोर्ट कर रहे हो कि सिक्सटी फोर से ऊपर वाले में चले जाइए तो आपको मिलेगा। तो ऐसा आराम से हो सकता है कि आने वाले टाइम में गेम, यानी कि जो अभी निकलने वाले हैं गेम, वो सब गेम में ये रहेगा सपोर्ट डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस, लेकिन वो लिमिट हो जाएगी जो सिक्सटी फोर जी बी वाला लिया, प्लस सिक्सटी फोर जी बी में शायद वो हटे ही ना। तो ये मुझे बहुत ऑड लगा सिक्सटी फोर, मतलब अगर उनकी जगह पे मैं रहता तो इसे सिक्सटी फोर जी बी को हटाओ और मतलब उस उस स्क्यू बनाने में जितना खर्चा हो रहा है वो स्क्यू खर्चा को किसी तरह बचा के, किसी तरह रोक आके टू फिफ्टी सिक्स और फाइव ट्वेल्व को हटा के सीधे वन टेराबाइट, क्योंकि फाइव ट्वेल्व में क्या हटेगा। और ये दूसरा एक बात है कि ये पोर्टेबल डिवाइस में एक दूसरी बात होती है कि बहुत हैवी हो सकता है, यानी कि कंसोल जब भी बनता है तो कंट्रोलर में बैठ के इंजीनियर लोग मेहनत करते हैं, बैठ के कि उसका एक एक मिलीग्राम कम किया जा सके, क्योंकि आपको सुनो अरे खेल लेंगे खेल लेंगे कोई बात नहीं है, वो पंद्रह बीस मिनट में आपका मसल बता देगा भैया ये बहुत शोर हो रहा है, मतलब आप थकने लगिएगा। तो इसीलिए ये सब ऐसा चीज़ है जो आने के बाद ही पता चलेगा।
और valve का अगर आप कॉर्पोरेशन के तौर पर देखें तो उन्होंने बहुत चीज़ बनाया, जैसे स्टीम लिंक बनाया, अगर आप कभी नाम नहीं सुने, पहला पॉइंट। फिर जो स्टीम ओएस है उसके लिए उन्होंने पूरा हार्डवेयर बनवाया था, वो भी आप कभी नहीं सुने होंगे। फिर स्टीम कंट्रोलर, ये भी आप सुन नाम जरूर सुने होंगे, इसका स्टीम कंट्रोलर नाम सुने, लेकिन ये तीनों फ्लॉप हार्डवेयर रहा, यानी कि सीधे खत्म हो गया। तो ऐसा नहीं है कि valve कंपनी कभी हार्डवेयर नहीं बनाई है, लेकिन फ्लॉप ज़्यादा हुआ। इनका सिर्फ एक चीज़ अच्छा चला, valve इंडेक्स। तो इनके पास कुछ तो एक्सपीरियंस है कि कुछ अच्छा बना लेते हैं, लेकिन इतना सारा फ्लॉप होने के बाद मतलब थोड़ा सा कॉशियस आपको हो जाना चाहिए, क्योंकि आ, मतलब इनका स्टीम लिंक में पता नहीं क्या करना चाह रहे थे, ये उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। ये पीसी बना रहे थे, पीसी में हमेशा ही सबको यही प्रॉब्लम आ रहा है, भैया शांति से मैं पीसी क्यों ना बनाऊँ, लो आपको क्यों पैसा दूँ। और कंट्रोलर में था कि भैया एक कहावत है इंजीनियरिंग में कि if it broke don't fix it, मतलब जो चीज़ नहीं बिगड़ा उसमें छेड़खानी मत करो। तो इसमें जो छेड़खानी किए थे नहीं चला। तो लेकिन ये समझिए इनका वीआर हेडसेट काफ़ी बम बम चल गया, तो इनके पास कुछ तो एक्सपीरियंस है कि एक अच्छा इक्विपमेंट बना के उसको अच्छा सेल करना, लेकिन फेलियर का रेट ज़्यादा है। तो इसीलिए जेन वन प्रोडक्ट है, बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना लगाएं, बहुत चीज़ फेल हो सकता है। जेन वन है, जेन वन की तरह ट्रीट करें। अब बात करते हैं भविष्य में क्या होने वाला है। तो ये समझिए कि भविष्य यहाँ पे पोटेंशियल बहुत है, मतलब अगर ये सक्सेसफुल हो गया गर्दा उड़ा देगा, धुआँ निकाल देगा, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें काबिलियत है। और ये समझिए कि चूँकि दूसरी कंपनी भी इसको इस्तेमाल कर सकती है, इन्होंने ऑपरेटिंग सिस्टम को पूरा खुला रखा है, तो बहुत सारी कंपनी बनाती है जो पोर्टेबल हैंडल, जैसे जीपीडी हो गया आपका, एन ईऑन हो गया, वन एक्स प्लेयर हो गया, बहुत सारी कंपनी है जो बनाती है इस तरह का पोर्टेबल इक्विपमेंट। वो लोग को विंडोज़ लगाने के जहाँ शांति से इसको लगा सकते हैं, और इससे ये फ़ायदा होगा कि इनको भी वही बेनिफिट मिल जाएगा जो स्टीम के पास है ऑलरेडी कि लिनक्स काफ़ी ऑप्टिमाइज होता है, और जब तक गेम ज़बरदस्ती का लड़ाई नहीं कर रहा तब तक गेम ज़्यादा बेटर चलेगा, मतलब कम हॉर्स पावर पे ज़्यादा बेटर चलेगा ऑप्टिमाइजेशन के कारण। तो ये सब कंपनी, और ये सब कंपनी खुद से तो बना नहीं सकती क्योंकि प्रोटॉन लेयर बनवाने में बहुत टाइम लगता है, मतलब प्रोग्रामर के ऊपर प्रोग्रामर, उसके ऊपर थोड़े दो तीन सौ और प्रोग्रामर लगते हैं, तो वो तो ये सब छोटी छोटी कंपनी तो कर ही नहीं सकती। और अगर ये सही हो गया तो एक समझ लीजिए कि एक नया कैटेगरी आएगा। ये पहले आता था आ, सोनी का वायो, मतलब एक दो पिक्चर में भी आप देखेंगे, बॉन्ड पिक्चर में दिखाता है Computer का, बहुत बड़ी बात थी। मिशन इम्पॉसिबल में भी शायद एक दो बार दिखाया गया है। तो ये था, ऐसा एक कैटेगरी थी, एक दो कंपनी बनाती थी, लेकिन वो फुस हो गया। तो अगर ये आ, मतलब समझिए ये सही निकल जाता, valve सही निकल जाता है, तो ये एक कैटेगरी फिर से वापस आ जाएगी, लोगों के सामने फिर से एक नया पोर्टेबल Computer आ जाएगा, मोबाइल नहीं, स्मार्टफोन नहीं, Computer आ जाएगा। और इससे एक अच्छा चांस है कि लिनक्स को मेन स्ट्रीम ये मिलने में, क्या बोलते हैं, मतलब मेन स्ट्रीम एक्सेप्टेंस में चांसेस अच्छे हो, क्योंकि मान लीजिए गेम डेवलपर बोलता है कि यार हम प्रोटॉन पे मेहनत करें या तो हम शांति से लिनक्स के लिए गेम लिखते हैं, और अगर वो चूज़ करता है लिनक्स के लिए सीधे गेम लिख देना, वो काफ़ी फायदेमंद है। और अगर एक बार इतना बड़ा खुला लिनक्स, मतलब क्योंकि टेक्निकली आपका क्रोम ओएस भी लिनक्स पर ही चल रहा है, आपका एंड्रॉयड भी लिनक्स पर चल रहा है, लेकिन वो सब क्लोज्ड इकोसिस्टम है। खुला लिनक्स कि ये लिनक्स आज दस मिलियन के पास मान लीजिए पहुंच जाता है, वो बहुत बड़ा बात होगा। दस मिलियन लोग नॉर्मल कस्टमर कंज्यूमर के तौर पे इस्तेमाल करने लगे लिनक्स, सिर्फ सिंपल है, बस उनको बस यही देखना कि अरे वीडियो देखने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब जनरली लोग स्टार्ट ही नहीं करते क्योंकि उनके पास कोई डिवाइस नहीं आता जिसमें होता है वो सब।
तो इसीलिए ये काफ़ी बड़ा गैम्बल समझ लीजिए valve ने लिया है, और अगर सक्सेसफुल हुआ तो बहुत फ़ायदा होने वाला है हम सभी लोगों का। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Steam Deck के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।